जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। चार बज के बारह मिनट हो गई है, मार्केट को बंद हुए लगभग चालीस मिनट हो गए। चलिए देखते हैं मार्केट। आज मार्केट ने ना कल का हाई तोड़ा ना कल का लो तोड़ा। निफ्टी ने, BANKNIFTY ने भी कल का हाई नहीं तोड़ा, लो भी नहीं तोड़ा, तो दोनों बीच में झूलते रहे और लगभग फ्लैट के तरफ बंद हुए। निफ्टी 21 पॉइंट तेज बंद हुआ, BANKNIFTY 90 पॉइंट तेज बंद हुआ, लेकिन ना कल का हाई तोड़ा ना कल का लो तोड़ा। चलिए थोड़ा डिटेल देख लेते हैं इसकी। देखिए आज का हाई बनाया 971, आज का लो बनाया 798, तो कल का लो था 24776, 776, 247, आज का लो बनाया 24798, यानी कि हायर लो बनाया। कल का हाई था 24999.75, आज का हाई बनाया 24971.75, यानी कि लोअर हाई बनाया, higher low and lower high, यानी कि खाया पिया कुछ नहीं, ग्लास थोड़ा बारह ना, बस कल से थोड़ा सा ऊपर क्लोज किया, कल से 21 पॉइंट ऊपर क्लोज किया आज, ठीक है। ये हो गया निफ्टी की स्टोरी। BANKNIFTY की स्टोरी क्या है? कल का लो था इक-, इक्यावन हज़ार एक सौ छियासी, आज का लो बनाया इक्यावन हज़ार दो सौ साठ, थोड़ा सा हायर लो बनाया। कल का हाई था कुछ बावन हज़ार दो सौ तीन सौ था, दो सौ या तीन सौ था, आज बनाया इक्यावन नौ सौ सत्तावन, और थोड़ा सा कल से ऊपर क्लोज किया। कल, कल की क्लोजिंग जो इक्यावन चार सौ छः थी, आज चार सौ निन्यानवे। तो दोनों में आज कुछ नहीं हुआ ये बोल सकते हैं, टाइम पास हुआ। और ये देखिए आप, देखिए निफ्टी का डेली चार्ट है। निफ्टी में भी कल का हाई नहीं टूटा, कल का लो भी नहीं टूटा, ठीक है। BANKNIFTY में भी ऐसा हुआ, लेकिन मुझे कमजोरी ही लग रही है निफ्टी का। लेकिन अब कल का हाई और लो जिस तरफ तोड़ेगा उस तरफ मूवमेंट आएगी, लेकिन कल एक डिसाइडेड डे रहेगा। BANKNIFTY भी आप देख लो, BankNifty मुझे 99% कंफर्म लगता है कि कल से वीकनेस स्टार्ट होगी, क्योंकि इस वीक में इसका बाप भी पचास चार सौ से एक रुपये नीचे आएगा, माइनस वन, यानी कि पचास तीन सौ निन्यानवे आपको मैं फ्राइडे तक एट एनी कॉस्ट दिखाऊंगा, ठीक है। अब आ जाते हैं मेरे आज के कॉल्स आपको दिखाना ज़रूरी है, इसलिए दिखा रहा हूँ। उसका एक मकसद है, वो मकसद आपको साबित करूँगा आज मैं क्या क्यों ऐसा कर रहा हूँ। चलिए, पहला कॉल था बावन हज़ार का पुट, क्योंकि कल वाला जो मैंने दिलाया था वो इस वीक का था, लेकिन अब नेक्स्ट वीक का दिला दिया, क्योंकि मुझे पता है इसका बाप भी पचास तीन सौ निन्यानवे आएगा स्पॉट में। तो मैंने बावन हज़ार का पुट दिलाया सिक्स एटी वन में, जो अभी चल रहा है सात सौ छत्तीस लास्ट में, उसको पाँच सौ में ऐड करने और बोला, ढाई सौ का स्टॉप लॉस बोला, तेरह सौ प्लस का टारगेट, और ये टारगेट इसका बाप गारंटीड आएगा, ये भी मैं बोल दिया आपको, इससे कई ऊपर आएगा। उसके बाद मैंने दूसरा कॉल दिया दस बज के तिरपन मिनट पे, इक्यावन आठ सौ तेईस पे, अगस्त वाला फ्यूचर सेल करिए, बावन आठ सौ का स्टॉप लॉस, पचास पाँच सौ पचास का टारगेट, पाँच ट्रेडिंग डेज में मैक्स आएगा ही आएगा, आप लिख लो, ये कोई काम का चीज़ नहीं है। चलिए, ये, ये खाली एक डायरेक्शन बताने के लिए। अब असली खेल इसके लिए मैं बता रहा हूँ, असली कारण आज का ये है, ये आपको दिखाने का। देखिए, ये कॉल मैंने दिया ग्यारह बज के चौबीस मिनट पे, eleven twenty four A M, Muthoot finance का अठारह सौ साठ का कॉल अगस्त वाला, मतलब अभी अगस्त महीना ही चल रहा है, चौवालीस रुपया सत्तर पैसा में बाई करवाया। लेकिन टारगेट क्या दिखा, टारगेट लिखा एटी फाइव रुपीज़ से लेके एक सौ दस, क्योंकि अगस्त का महीना अभी तो बहुत बाकी है, उनतीस अगस्त का ये कॉल है। अब ये चौवालीस सत्तर वाला आज पचपन रुपया चला गया, कितना चला गया, पचपन गया दो बज के पचास मिनट की कैंडल में, दो बज के पचास मिनट। लेकिन साढ़े तीन बजे ये वापस से, वापस से फोर्टी थ्री नाइन्टी आ गया, मतलब जहाँ खरीदा वहीं आ गया। लेकिन क्योंकि ये पोजिशनल है तो आप 85 आएगा ही आएगा, इसका बाप भी आएगा, लेकिन इसमें टाइम लगेगा। मगर इसकी जगह इंट्राडे होता, जो मैं ग्रुप आपको बोला हूँ life time membership intraday option की, तो क्या हम 4470 का माल पचपन रुपये में नहीं काट लेते? क्योंकि लगभग ये गेन होता है लगभग 28 परसेंट का गेन होता है। कितना होता है? इंट्राडे में। और इसकी लॉट साइज है 550 की। कितने की? तो दस रुपया मिलता 550 शेयर में, साढ़े पाँच हज़ार रुपया मिलता हमको। और मैंने आपको क्या बोला, अस्सी हज़ार मैक्सिमम कैपिटल चाहिए। और हमारा एम एक है कि एक दिन में तीन से पाँच हज़ार रुपये रोज़ कमाना। कभी कभार स्टॉप लॉस भी होगा तो तीन चार हज़ार रुपये ही जाएगा मैक्सिमम। और मेरी स्ट्राइक रेट रहेगी अस्सी प्रतिशत, लेकिन मैं बोलता हूँ मेरी स्ट्राइक रेट शायद नब्बे परसेंट रहेगी, क्योंकि जब ये इंट्राडे रहता है तो मुझे ये पता रहता है कि आज ही काटना, तो मेरा मूवमेंट जरूर आता है। देखिए चौवालीस वाला माल पचपन गया, कितनी बजे तक गया? दो पचास तक, लेकिन साढ़े तीन बजे वापस वहीं आ गया। अब ये पोजिशनल के कारण वही रेट आ गई जहाँ से लिया। आपको मैं चार्ट के थ्रू समझा भी देता हूँ। तो इंट्राडे की मेंबरशिप, और, और एक बात बताता हूँ, इंट्राडे की जो लाइफ टाइम मेंबरशिप है उसमें आपको 31 जुलाई को रिफंड भी मिलेगा 2025 को, पूरा का पूरा फीस, यानी कि फ्री सर्विस हो गई, ठीक है। लेकिन अब एक तारीख से इसकी फीस आपकी पचास हज़ार रहेगी, वो भी रिफंडेबल रहेगी पूरी, लेकिन पचास हज़ार एक तारीख से, कल तक आप पंद्रह हज़ार में ज्वाइन कर सकते हो। तो उसका आपको डिफरेंस समझाने के लिए मैं कि इंट्राडे में क्यों फ़ायदा हो जाता है। देखिए चौवालीस सत्तर में लिया, पचपन चला गया दो बज के पचास मिनट पे लिया, कितने बजे था? ग्यारह चौबीस ए एम, दो पचास पी एम पे ये पचपन चला गया, लेकिन वापस से साढ़े तीन बजे कितना आ गया? फोर्टी थ्री नाइन्टी, मतलब जहाँ लिया वहीं आ गया। तो, तो पोजिशनल वाला को घाटा हो गया एक रुपये का आज की डेट में, अब कल बढ़ेगा तो होगा काम। लेकिन अगर इंट्राडे रहता तो चौवालीस रुपया सत्तर पैसा का माल पचपन में नहीं बेचते हम, पचास में भी बेच लेते तो भी चार हज़ार रुपया बचता, क्योंकि साढ़े पाँच सौ की लॉट साइज है एक लॉट। अब आपको चार्ट में दिखा भी देता हूँ प्रूफ के लिए। देखिए ये ग्यारह बज के तेईस मिनट की पोजीशन है, ये वाली, इस जगह फोर्टी फोर की रेट आप देख सकते हो। ये ग्यारह बज के तेईस मिनट की कैंडल है और ये है दो बज के पचास मिनट की रेट पचपन रुपया। लेकिन आखिरी के चालीस मिनट में ये वापस गिर के वहीं आ गया जहाँ खरीदा, यहाँ खरीदा, यहाँ से यहाँ गया, आखिरी के चालीस मिनट में यहीं आ गया। तो इंट्राडे रहता तो हम लोग यहाँ काट ही लेते, क्योंकि हमारा ए मोटिव क्या है, तीन हज़ार से पाँच हज़ार रुपया या छः हज़ार रुपया रोज़ बनाना।
इतनी बड़ी बाइंग कैंडल आने के बाद मैंने बाई करवाया, लेकिन फिर भी इसने कमाल किया। चौवालीस रुपया सत्तर पैसा में बाई करवाया, ग्यारह बज के तेईस मिनट पे, दो बज के पचास मिनट पे यहाँ पे पचपन का हाई बनाया इसने। और साढ़े पाँच सौ शेयर की एक लॉट है, तो साढ़े पाँच सौ इंटू दस रुपया तीस पैसा, छप्पन सौ रुपये के करीब मिलता आपको। लेकिन हम इतना नहीं मिलता, हमको चार हज़ार ही मिल जाता, हम इक्यावन में ही काट लेते, क्योंकि हमारा इंट्राडे मोटिव क्या है, घर पे कुछ लेके जाना। लेकिन जो पोजीशन लिए, क्योंकि मैंने सबको टारगेट तो 85 का दिया है जो पोजिशनल वाले, लेकिन अगर वो इंट्राडे रहता तो मैं इतना बड़ा टारगेट थोड़ी देता, मैं इसका टारगेट ही लिखता चौवन से लेकर अट्ठावन, बाई एट फोर्टी फोर, चौवन से अट्ठावन टारगेट, स्टॉप लॉस थर्टी नाइन, ये मेरा एक्चुअल कॉल रहता अगर इंट्राडे रहता। समझ में आया? तो आपको बनता पैसा। और 99% मेरे कॉल सेम डे तो काम करते ही करते हैं, 99%। ठीक है। अब याद रखिएगा पंद्रह हज़ार कल तक ही है, उसके बाद पचास हज़ार रुपया लगेगा। और जब मेरे पर्सनल मेंबर्स हैं उनको इसमें भी एक डिस्काउंट दिया हुआ थोड़ा बहुत, उनका भी कल से डबल, एक तारीख से उनका भी ट्रिपल हो जाएगा फीस। ठीक है। रिफंडेबल वो भी रहेगा, पचास हज़ार भी आपको पूरा रिफंड मिलेगा। मेरी कमाई यही होगी कि आपको दो महीने में समझ में आ जाए कि ये आदमी मुझे रोज़ तीन हज़ार कमा के दे रहा है, इसको आप सौ दो सौ रोज़ दो अपनी तरफ से गुरु दक्षिणा। ठीक है। तो कल का दिन डिसाइडर रहेगा, क्योंकि आज ना तो हाई टूटा ना लो टूटा, यानी कि आज, लेकिन ये जो इतना बड़ा शूटिंग स्टार है ये मेंटेन्ड है, तो मुझे तो ये नीचे ही आता हुआ दिख रहा है। मुझे तो हकीकत बोलूँ तो फोर्टी नाइन सिक्स हंड्रेड तक आता हुआ दिखता है BANKNIFTY। ठीक है, that's it. जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद। जल्दी जल्दी कर लीजिए ज्वाइन, और वेबिनार आपको हाथ जोड़ के विनती करता हूँ ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि एक अगस्त से वेबिनार की फीस पंद्रह हज़ार हो जाएगी सीखने वाली, अभी आठ हज़ार ही है। जय जिनेंद्र, जय।